हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म BSc Bio Wallah में। स्टूडेंट, जो हमारी प्रीवियस क्लास चली थी उस पर मैंने आपको कुछ vegetables के बारे में बताया था, यानी कि जैसे टोमेटो के बारे में, cucumber के बारे में बताया। आज इस लेक्चर में मैं आपको Bell Pepper के बारे में बात, Bell Pepper के बारे में बताने वाला हूँ। ठीक, Bell Pepper क्या होता है उसके बारे में समझेंगे हम लोग, क्या उसका बॉटनिकल नेम है उसको समझेंगे। ठीक, और जो ये Bell Pepper है आपका, यानी कि कह सकते हैं आप शिमला मिर्च, इसको ग्रो कराने के लिए क्या-क्या टेक्निक्स होती है, कैसी सॉइल होती है, कैसे इसको हम लोग कल्टीवेट करते हैं, यानी कि किस प्रकार से इसमें मैन्योर, इसकी हार्वेस्टिंग, कैसे इसको स्टोर, कैसे इसको ग्रेडिंग, सॉर्टिंग, सारे चीज़ को हम लोग इस लेक्चर में कवर करेंगे और समझेंगे। ठीक, आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बता दें आपको, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको डेली की डेली नोटिफिकेशंस मिलते रहे और आपके बीएससी फोर्थ सेमेस्टर की जो तैयारी है वो कंप्लीट हो सके। तो जो आपका ये bell, bell pepper, Bell Pepper को हम लोग स्वीट पीपर या फिर शिमला मिर्च के नाम से भी जानते हैं। तो आपको पता है कि जो शिमला मिर्च है वह एक वेजिटेबल है, तो वेजिटेबल के रूप में इसका उपयोग हम लोग करते हैं। ठीक, शिमला मिर्च का जो शिमला मिर्च होता है, ठीक, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट, ये इम्पॉर्टेंट लिखा हुआ है, ये एन है, यहाँ पे एन ही पढ़ेंगे, एन इम्पॉर्टेंट कमर्शियल वेजिटेबल, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट कमर्शियल वेजिटेबल माना गया है। ठीक, क्रॉप यानी कि इसकी, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, क्रॉप माना गया है, यानी कि कमर्शियल, इसी को हम लोग स्वीट पीपर या फिर शिमला मिर्च बोलते हैं। इस शिमला मिर्च का जो बॉटनिकल नेम होता है वो है Bell Pepper, Bell Pepper, और इसका जो बॉटनिकल नेम है ये क्या है, कैप्सिकम एनम, यानी कि the botanical name of bell pepper is capsicum annuum, capsicum annuum इसका बॉटनिकल नेम है। ठीक, तो मैंने अभी तक यही बताया, ये बहुत ही काम इम्पॉर्टेंट और कमर्शियल वेजिटेबल माना गया है। कौन सा, स्वीट पीपर यानी कि शिमला मिर्च, जिसका बॉटनिकल नेम होता है, क्या होता है बॉटनिकल नेम, कैप्सिकम एनम। और इसका कमर्शियली greenhouse cultivation के लिए जो जो स्टेप्स इन्वॉल्व होती है उसको समझते हैं। यानी कि मेरे कहने का मतलब ये, इस Bell Pepper को प्रोडक्शन करने के लिए, कल्टीवेशन करने के लिए डिफरेंट टेक्निक की आवश्यकता पड़ती है। वो कौन कौन सी टेक्निक है, आइए उसको हम लगभग समझते हैं। सबसे पहला आता है आपका सॉइल मैनेजमेंट। सॉइल मैनेजमेंट में क्या आता है, जैसे आप किसी भी प्लांट को ग्रो कराने जा रहे हैं ग्रो कराने से पहले आप देखेंगे कि जो आपका सॉइल है वो कैसा है, क्या उस सॉइल उसके लिए सूटेबल है, उस सॉइल में पीएच कैसा है, उसमें क्या मैन्योर की मात्रा प्रॉपर है कि नहीं, वहाँ का एटमॉस्फेयर है, सॉइल पोरस है कि नहीं पोरस है, यानी कि सारे चीज़ को समझना सॉइल मैनेजमेंट कहलाता है। यानी कि पीएच को मेंटेन करना, एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर को मेंटेन करना, मैन्योर में को मेंटेन करना और डिफरेंट जो क्लाइमेट्स हैं, डिफरेंट जो सॉइल्स हैं, उसको मेंटेन करना ही सॉइल मैनेजमेंट कहलाता है। ठीक, तो आपको पता है कि भाई आप किसी चीज़ को कमर्शियली तौर पे कल्टीवेट करा रहे हैं तो उसमें जो सॉइल होगी वो अच्छी होनी चाहिए। तो बेस्ट सॉइल यानी कि the best soil for Shimla mirch is highly porous. Highly porous यानी कि जो भुरभुरी मिट्टी होती है वो उसके लिए काफ़ी सूटेबल मानी जाती है। ठीक, the temperature twenty two twenty eight, जो टेम्परेचर है उसका उस ट्वेंटी से ट्वेंटी एट होना चाहिए, ठीक, टेम्परेचर। और जो पीएच होगा वो लगभग सिक्स से सिक्स पॉइंट फाइव माना गया है। ठीक, नेक्स्ट नेक्स्ट आता है आपका सॉइल बेड प्रिपरेशन। अब आप शिमला मिर्च यानी कि Bell Pepper, स्वीट पीपर का प्रोडक्शन करा रहे हैं तो इस सब का प्रोडक्शन एक सॉइल बेड बनाया जाता है। सॉइल बेड का मतलब क्या होता है, मैंने एक बार आपको प्रीवियस क्लास में बताया था कि जो सॉइल बेड पेपर होता है उसका मतलब ये है कि जैसे आप कोई प्लांट ग्रो करा रहे हैं कमर्शियली पे यानी कि greenhouse में, तो greenhouse पे जो फील्ड है वहाँ पे समझ सपोज करिए इतना एरियाज है आपके पास greenhouse का, तो आप उसमें छोटे-छोटे क्या बना दें, सॉइल का बेड बना दें। सॉइल का बेड का मतलब ये है, सॉइल बेड का मतलब यही है कि जो आपका प्लांट है, ठीक, जो आपका, जो प्लांट है आपका, ठीक, वो थोड़े ऊपर पे ग्रो करे, तो उसके लिए सॉइल बेड बनाना पड़ता है। यानी कि जो आपकी सॉइल है उस पे, उसी में थोड़े ऊपर, ठीक, उसी में थोड़े ऊपर मिट्टी को लगभग एक से डेढ़ फीट क्या कर देते हैं, ऊंचा कर देते हैं, ठीक, ऊंचा कर देते हैं ताकि ये ज़मीन से थोड़े हाइट पे रहे, लगभग एक से डेढ़ फीट तक हाइट पे रहता है, तो एक तखत जैसी, तख्ते जैसी संरचना बन जाती है जिसको हम लोग सॉइल बेड बोलते हैं। तो सॉइल बेड का प्रिपरेशन करते हैं जो लगभग तीस से यानी कि एक से लेकर डेढ़ फीट इंच ऊंचा रहता है, हाइट उसकी रहती है, लंबाई लगभग दो फीट होती है और चौड़ाई लगभग दो फीट भी चौड़ाई ही मानी जाती है, यानी दो फीट चौड़ाई होती है उसकी और लगभग लंबाई भी उसकी लगभग तीन से चार फीट होती है, ठीक, यानी कि विड्थ उसकी नब्बे सेंटीमीटर माना गया है और वो एक सॉइल नहीं, जितनी दूरियाँ रहेगी आपके फील्ड में हर जगह सॉइल बेड बना रहेगा और एक सॉइल बेड का दूसरे सॉइल बेड की जो दूरी होगी वो लगभग तीस सेंटीमीटर यानी कि लगभग दो फीट मानी गई है, सॉरी साठ सेंटीमीटर यानी कि लगभग दो फीट मानी गई है। ठीक, आगे बात करते हैं प्लांटिंग मटेरियल की। प्लांटिंग मटेरियल क्या होता है वो समझिए। प्लांट को जिस पार्ट के द्वारा, जिस चीज़ के द्वारा ग्रो कराया जाता है उसको प्लांट मटेरियल कहते हैं। सपोज करिए आपने धान की खेती देखी होगी, तो सबसे पहले उसकी नर्सरी तैयार की जाती है, यानी कि बेहन तैयार की जाती है एक स्पेसिफिक प्लेस पे। फिर उसको जब नर्सरी तैयार हो जाती है कुछ दिनों के बाद उसको किसी दूसरे प्लांट पे, किसी दूसरे प्लेस पे ट्रांसप्लांट कर देते हैं, यानी कि दूसरे प्लेस पे उसको लगा दिया जाता है। ठीक, तो वही कहलाता है जो सीडलिंग बनाई गई, जो नर्सरी तैयार की गई, वो क्या है, प्लांटिंग मटेरियल है। ठीक, तो वही इसमें क्या बोला गया है कि जब शिमला मिर्च की प्रोडक्शन होता है तो उसमें भी सीडलिंग तैयार की जाती है, नर्सरी तैयार की जाती है। ठीक, तो उस नर्सरी को फिर सॉइल बेड पे ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। कैसे क्या होता है वो समझिए। पहले उसकी नर्सरी तैयार कर लेते हैं किसी फील्ड में। सपोज के नर्सरी बड़ी हो गई तो नर्सरी तैयार हो गया, तब उसको हम लोग जब तैयार हो जाएगा उसको हम लोग दूसरे प्लेस पे ट्रांसफ़र कर देंगे। ठीक, अब उसको क-, उसकी सीडलिंग तैयार होने में जो भी टाइम लगे, वन वीक भी लग सकता है या उससे भी कुछ ज़्यादा टाइमिंग ले सकता है। नेक्स्ट आता है प्रूनिंग। प्रूनिंग क्या होता है वो समझिए। प्रूनिंग का मतलब होता है कटाई या फिर कह सकते हैं आप छटाई। जैसे सपोज करिए प्लांट ग्रो कर रहा है शिमला मिर्च का, अब इसकी प्रूनिंग क्यों की जा रही है? क्योंकि ज़्यादा अमाउंट में इसमें ब्रांचिंग हो सके, जितनी ब्रांचिंग होगी उतनी फ्रूट लगेंगे, उस उतने ही शिमला मिर्च देखने को मिलेगा। तो इसकी प्रूनिंग एक इंपॉर्टेंट प्रोसेस माना गया है। यानी कि जब आप प्लांट को ट्रांसपेरेंट कर दिए किसी दूसरे प्लेस पे, लगभग तीस दिन बाद इसकी प्रूनिंग स्टार्ट हो जाती है। ठीक, तो तीस दिनों के बाद ये तैयार हो जाते हैं। उसके बाद इसकी प्रूनिंग होती है लगभग दस दिनों के बीच में, यानी कि तीस दिन हो गए इसको लगाने के बाद फिर इसकी इस पर प्रूनिंग की जाएगी, इसकी कटाई होगी। क्यों? क्योंकि कटाई इसलिए होगी कि उसमें इसमें और सारे ब्रांचिंग, मोर ब्रांचिंग हो सके। प्लांट को छटाई इसलिए होती है ताकि उसमें बहुत सारी पत्तियाँ निकले। जब बहुत सारी पत्तियाँ होंगी तो उसमें बहुत सारे फ्रूट लगेंगे, जब बहुत सारे फ्रूट होंगे तो उसकी कमर्शियल रूप में यूज किया जाएगा। ठीक, तो इसीलिए प्रूनिंग की जाती है more branching and more fruiting के लिए।
बात करते हैं इरिगेशन यानी कि सिंचाई किस प्रकार से होगी, तो सिंचाई ड्रिप मेथड के माध्यम से, ड्रिप मेथड, ड्रिप मेथड के माध्यम से की जाती है। ठीक, ड्रिप मेथड क्या होता है, बूंद बूंद करके पानी उसमें गिराया जाता है उसके सॉइल बेड पे, जहाँ पे उसके प्लांट लगे हुए होते हैं, तो उसी को कहते हैं लोग ड्रिप मेथड। ये प्लांट के ग्रोथ के लिए काफ़ी बेनिफिशियल और काफ़ी रिलेटिव यानी कि काफ़ी अच्छा विश्वसनीय आप कह सकते हैं इरिगेशन माना गया है। नेक्स्ट आता है फर्टिगेशन। फर्टिगेशन का मतलब होता है वाटर सॉल्युबल फर्टिलाइजर को देना प्लांट को फर्टिगेशन कहलाता है। जैसे हम लोग गांव घरों में देखते हैं, ठीक, कि जब प्लांट ग्रो कर रहा है तो उसको लोग फर्टिलाइजर यूरिया वगैरह देते हैं, ठीक। तो वो कुछ होता है कि भाई आप कह सकते हैं कि सॉलिड फॉर्म में होता है, कुछ होते हैं कि पाउडर फॉर्म में होता है, लेकिन जो यहाँ पे फर्टिलाइज़र यूज किया जाता है वो होता है वाटर सॉल्युबल के फॉर्म में, यानी कि वाटर के फॉर्म में होता है। उसको उसके प्लांट के पास छोड़ दिया जाता है, डाल दिया जाता है ड्रिप मेथड के माध्यम से। उसमें लगभग यूरिया कह सकते हैं आप, एन पी के, यही सब दिया जाता है। ठीक, ये प्लांटेशन के लगभग तीन वीक यानी कि लगभग इक्कीस बाईस दिन बाद उसमें फर्टिलाइज़र की रिक्वायरमेंट होती है। नेक्स्ट आता है हार्वेस्टिंग। हार्वेस्टिंग का मतलब अब कोई प्लांट है वो मेच्योर हो चुका, बड़ा हो गया, उसमें फ्रूटिंग हो गई, फ्लावरिंग हो गई, अब उसको किस प्रकार से उसकी कटाई की जाए वही हार्वेस्टिंग कहलाती है। तो आपको पता है भाई, आप शिमला मिर्च का प्रोडक्शन कर रहे हैं तो शिमला मिर्च मैंने बताया कि ये कई कलर के होते हैं। आपके जो शिमला मिर्च होते हैं वो कई कलर के होते हैं। कई कलर का कहने का मतलब जैसे अगर शिमला मिर्च पहले तोड़ लिया जाए, यानी कि जैसे आप कहते हैं कि कोई फ्लावर है या फिर फ्रूट्स ही है मान लीजिए, वो जैसे जैसे मेच्योर होगा वैसे वैसे उसकी कलर चेंज हो जाएगी। ठीक वही कंडीशन इसमें भी देखा जाता है। जब आपका, ठीक, जब आपका शिमला मिर्च लगभग पचपन से साठ डेज का यानी कि दो महीने का होता है तो वो कैसे होते हैं, ग्रीन कलर के दिखाई पड़ते हैं, ग्रीन कलर के। जब वही शिमला मिर्च सेवेंटी से सेवेंटी फाइव डेज के होते हैं तब येलो कलर के दिखाई पड़ते हैं। और जब ये एटी से नाइन्टी डेज के होते हैं यानी कि प्लांटेशन के बाद एटी से नाइन्टी डेज के, तब ये रेड कलर के दिखाई पड़ते हैं। तो डिफरेंट क्या है, डिफरेंट कलर के होते हैं आपके क्या शिमला मिर्च। ठीक, तो इसको हार्वेस्ट करने का सबसे सूटेबल टाइम मॉर्निंग माना जाता है, यानी कि मॉर्निंग में इसकी हार्वेस्टिंग की जाती है। ठीक, आगे समझते हैं पेस्ट मैनेजमेंट क्या है। पेस्ट मैनेजमेंट ये है कि जो आपके, जो आपने प्लांट ग्रो करा रहे हैं उसमें फंगस या फिर कोई इंसेक्ट वगैरह उसमें अटैक तो नहीं किए हैं, यानी कि उस पर इंसेक्ट, फंजाई, निमेटोड्स, सीविड्स या इंसेक्टिसाइड्स कुछ भी उसमें इंसेक्ट वगैरह जो भी उस पर अगर कोई अटैक किया है तो उसको पेस्ट को मारने के लिए, यानी कि उस पर अगर कोई पैथोजन, कोई बीमारी अगर उस पर हो गई है तो उसको दूर करने के लिए जो भी इंसेक्टिसाइड, फंगिसाइड, वायरोसाइड्स जो भी चीज़ें छिड़काव की जाती है वो पेस्ट कहलाते हैं। यानी कि पेस्ट को मारना पेस्ट मैनेजमेंट कहलाता है। पेस्ट का मतलब है डिफरेंट टाइप के पैथोजन। ग्रेडिंग एंड सॉर्टिंग का मतलब क्या है? मैंने बताया कि जो आपका कैप्सिकम होता है वो डिफरेंट कलर के होते हैं, हो सकते हैं उनकी साइज़ भी छोटी हो, साइज़ हो सकती है बड़ी हो, तो उसके साइज़ पे उसके कलर के अकॉर्डिंग कैप्सिकम का प्लांट, कैप्सिकम के फ्रूट को क्या करना, अलग करना, ठीक, क्या कहलाता है, ग्रेडिंग कहलाता है। यानी कि उसकी साइज़ पे, ठीक, कैसा है, कलर कैसा है, उसके अकॉर्डिंग उनको क्या करना, अलग करना ग्रेडिंग कहलाता है, ठीक। यानी कि according to their shape, size and quality capsicum can be graded into different grade, यानी कि उसको अलग अलग बांटा जाता है। The good quality of capsicum selected and clean with dry cloth, जो अच्छे क्वालिटी के होते हैं उसको लोग सूखे कपड़े से क्लीन करते हैं, उसको अलग कर देते हैं। फिर क्या होगी, उसकी पैकिंग होगी। पैकिंग करने का मतलब अब भाई कैप्सिकम का जो आपका फ्रूट है उसको पैक करेंगे तो गुड क्वालिटी के जो फ्रूट्स होंगे उनको हम लोग डिफरेंट कार्टून में, जैसे एप्पल आपका पैक होके आता है तो उस पर स्टिकर लगे होते हैं, या फिर उस पर किसी स्पेसिफिक कह सकते हैं कि चैम्बर बना रहता है उसमें उसको रख दिया जाता है, ठीक। तो उसको पैकिंग की जाती है, उसको स्टोरेज की जाता है, यानी कि उसको जब पैकिंग इसलिए कर रहे हैं, स्टोर इसलिए कर रहे हैं कि भाई आपका प्लांट कमर्शियल तौर पे आपने ग्रो किया है तो उसको आप सेल करने के लिए उपयोग में लेंगे। तो सेल करने यानी कि उसको बेचेंगे, तो बेचने के लिए आप उसको किसी ऐसे टेम्परेचर पे रखेंगे ताकि वो ख़राब ना हो। तो उसको एक सुटेबल टेम्परेचर दिया जाता है पैक करने के लिए, डिफरेंट कार्टून में, डिफरेंट चीज़ों में आप उसको पैक करते हैं। जो कैप्सिकम होता है उसमें vitamin A, vitamin C, calcium, magnesium, phosphorus, potassium, ये सब अमाउंट में, यानी कि ये सब भी उसमें प्रेजेंट होते हैं। यानी कि ये रिच सोर्स होते हैं किसका, विटामिन्स का, कैल्शियम्स का, मैग्नीशियम का, फास्फोरस का और प्रोटीन्स का, ठीक।
अगर आपके कोई डाउट, कोई क्वेरीज, कोई क्वेश्चन होती है तो आप हमसे हमारे व्हाट्सअप या फिर कमेंट बॉक्स में आप अपने डाउट क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। ये लेक्चर आज यहीं पे ख़त्म होता है। अगले लेक्चर में हम आपको एक फ्रूट के बारे में बताएंगे, स्ट्रॉबेरी के बारे में बताया जाएगा जो आपके सिलेबस में दिया गया है। यानी कि अगला लेक्चर हमारा एक फ्रूट पे होगा, यानी कि स्ट्रॉबेरी पे होगा, जो एक फ्रूट प्लांट है। इसी के बारे में अगले लेक्चर में हम लोग समझेंगे कि ये किस फैमिली से बिलोंग करता है, इसका बॉटनिकल नेम क्या है, क्या इसमें टेक्निक यूज की जाती है, इसका सॉइल बेड प्रिपरेशन, मुल्चिंग क्या होता है, प्लांट मटेरियल क्या होता है, किस रीजन पे ये पाए जाते हैं, किस मंथ पे ग्रो करते हैं, इरिगेशन, फर्टिगेशन, सारी चीज़ें अगले लेक्चर में हम लोग समझेंगे। जिस प्रकार से आपका ये कल्टीवेशन का जो पार्ट है वो कवर हो जाएगा। फिर एक टॉपिक आएगा आपका हाइड्रोपोनिक्स, उसको हम लोग कवर कर लेंगे अगले लेक्चर में। हाइड्रोपोनिक्स, हाइड्रोपोनिक्स क्या होगा ये हम लोग हम आपको एक कल के लेक्चर में आपको एक थोड़ा सा क्लू बता देंगे, उस कॉन्सेप्ट भी बता देंगे, ताकि आपको जो लेक्चर जब पढ़ाया जाए वो काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाए। ठीक, तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में स्ट्रॉबेरी के साथ, जो एक फ्रूटिंग प्लांट है।